ये पनीर की एकदम नई रेसिपी है और आपने आज से पहले कभी इसका नाम भी नहीं सुना होगा और कभी आपने खाई भी नहीं होगी। तो ये है एक नॉन Vegetarian Recipe जिसको हमने ट्रांसफॉर्म किया है वेजिटेरियन में। तो जो लोग वेजिटेरियन हैं वो इस पनीर को ज़रूर ट्राई करिए और इसका नाम है Paneer Kanti. एक्चुअली में रेस्टोरेंट में मिलती है Paneer Kanti की जगह मटन KANTI और चिकन KANTI, तो हमने उसको एकदम ट्रांसफॉर्म करके बना दिया है Paneer Kanti. और ये आप starter के रूप में खा सकते हैं, मतलब इसको आप सूखा भी खाइए, एज अ स्नैक्स भी आप ले सकते हैं, starter के रूप में पार्टी में सर्व कर सकते हैं, या फिर इसे आप रोटी, पूड़ी, पराठे और नान के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो मतलब ये एक ऐसी डिश है जिसे आप किसी भी फॉर्म में एंजॉय कर सकते हैं और इस जैसे बनाना बहुत आसान है, बहुत क्विक बन जाती है ये, तो बहुत मज़ेदार है, ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे।
तो Paneer KANTI बनाने के लिए हम सबसे पहले इसकी salad तैयार कर लेते हैं और इसके लिए मैंने लिए है तीन से चार मीडियम साइज़ की onion, जिसे मैंने पतले पतले छल्ले में काटा हुआ है लंबाई में, और ये काफ़ी पतले स्लाइसेस में आपको काटना है। और टमाटो, तो मैंने तीन टमाटो लिए हैं बड़े और इसको भी मैंने स्लाइसेस में काटा हुआ है, पतले पतले लंबे स्लाइसेस में। तो इसकी salad बनाना बहुत आसान है और ये बहुत टेस्टी लगती है। और इसमें हमने डाला है नमक, तो स्वाद अनुसार आप थोड़ा नमक ऐड करिए। और इसके बाद हमने इसमें डाला है रेड चिली पाउडर, और आप अगर तीखा खाते हैं तो आप इसमें तीखा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने रेड चिली पाउडर कलर के लिए डाला है, देगी पाउडर है। और उसके बाद हमने इसमें डाला है black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर। और उसके बाद हमने इसमें डाला है kasori methi, तो आधा स्पून के करीब हमने kasori methi डाला है। और साथ में हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच भर कर vinegar. तो इन सबको डालने के बाद आपने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। और देखिए कितनी अमेजिंग अभी से दिख रही है ये। तो याद रखिए इसमें आपको कलर ज़रूरी है आना, इसके लिए अगर आपके पास देगी मिर्च में कलर अच्छा नहीं आ रहा है तो आप रेड कलर पाउडर भी रेड कलर food colour भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए कितना प्यारा कलर इसमें आ चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे oil. तो मैंने डाला है दो स्पून भरकर oil और साथ में ये ग्रीन चिलीज़। तो अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप तीन से चार पाँच अकॉर्डिंग आपके चॉइस के अकॉर्डिंग आप ग्रीन चिली इसमें डाल सकते हैं। मैंने बच्चों के लिए भी बनाया है इसलिए मैंने इसमें ग्रीन चिली थोड़ा कम ही डाला है।
तो ये देखिए हमारा सैलेड बनके तैयार है और कितना आसान है ना सैलेड बनाना। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो इसके लिए मैंने लिया है पनीर। तो आधा किलो पनीर है और इसको मैंने देखिए बड़े-बड़े क्यूब्स में काट लिया है इस तरीके से। और आपको इतना ही बड़ा क्यूब रखना है ताकि ये फ्राई में करते समय ये टूटे ना और ये देखने में बहुत प्यारा लगता है। और अब इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो हमने एक स्पून भरकर इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया है और साथ में हम इसमें डालेंगे दो स्पून भरकर maida. तो ये बिल्कुल रेशो आप याद रखिए और maida डालना ज़रूरी है। साथ में हमने इसमें डाला है black pepper powder आधा स्पून और नमक स्वादानुसार। तो मैंने इसमें आधा स्पून करीब नमक ऐड किया है। तो याद रखिए नमक हम हर स्टेप में ऐड कर रहे हैं, इसलिए नमक आप सोच समझ के ही ऐड करिएगा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर। तो ये भी मैंने कलर के लिए डाला है। और अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन स्पून भरकर vinegar. तो रेड चिली पाउडर जो है आप अगर तीखा खाते हैं तो तीखा ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे आधा स्पून के करीब हम मैंने लिए kasori methi और जिसे मैंने हाथों से क्रश करके मिला लिया है। और अब हमें पनीर को इस तरीके से हिलाते हुए और इस तरीके से हमें मिक्स करना है ताकि पनीर जो है टूटे ना। तो आपको ये काम बड़ा आराम से करना है क्योंकि कई बार जो होता है ना पनीर सॉफ्ट होता है और वो टूट जाता है। तो देखिए मैं इसको किस तरीके से मिला रही हूँ। ये देखिए हमारा पनीर कितने अच्छे से पहले कोट हो गया। अब मैं इसे हाथ लगाऊंगी तो ये पनीर हमारा टूटेगा नहीं। तो अभी भी मैं इसे बहुत आराम से स्लोली हाथ लगाकर मिक्स कर रही हूँ। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो स्पून के करीब पानी। तो आपको बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, बहुत कम पानी, ताकि ये जो इसमें बाइंडिंग है अच्छे से हो जाए हमारी कोटिंग पनीर के ऊपर। तो इसलिए मैंने इसमें दो स्पून के करीब पानी ऐड किया है। तो ये देखिए कितना अच्छे से कोटिंग हो गई है और एक एक पनीर के ऊपर कोटिंग हुई है, है ना। तो आपको इस तरीके से ये पनीर को कोट करके तैयार कर लेना है। तो देखिए ये स्टेप भी कितना आसान है हमारा, बहुत क्विक सब्जी बनती है ये, बिलीव मी, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। कोई गेस्ट आता है तो स्टार्टर के रूप में आप ज़रूर बनाइएगा इसे। तो अब ये पनीर हमारा तैयार है और अब हम इसे ढक कर रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए, ताकि इसके अंदर अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाए और अच्छी सी कोटिंग हो जाए। अब दूसरी तरफ हमने गैस में ऑयल गरम कर लिया है एक पैन में और अब हम इसमें एक एक पनीर का पीस डालेंगे। और याद रखिए पनीर के पीसेस जो है आपको थोड़ा दूरी पे डालना है ताकि ये आपस में चिपके ना। और आपको गैस की फ्लेम इस समय रखना है मीडियम से हाई। याद रखिए आप लो फ्लेम मत रखिएगा, अदरवाइज़ पनीर जो है आपका सॉगी हो जाएगा, फट जाएगा। और आपको इसे अच्छा क्रंची फ्राई करना है, इसलिए आप medium to high a medium to high flame पर ही इसे फ्राई करिएगा, ठीक है। और ये देखिए पनीर जब मेरा एक तरफ से थोड़ा सिक जाएगा तब मैं इसे मैंने इसे चलाया और चलाते हुए मैंने इसे अच्छा, बहुत अच्छा गोल्डन कलर आने तक, क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेना है। और पनीर देखिए कितना अमेजिंग दिख रहा है अभी से। आप तो इस पनीर को तलते तलते ऐसे ही खाने लगेंगे, ये इतना टेस्टी लगता है।
क्योंकि हमने इसमें मसाले भी ऐड किए हैं तो ये पनीर खुद में ही बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमारा पनीर जो है बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है और चलिए अब मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लेती हूँ। तो ये मैंने दूसरा पनीर का बैच भी फ्राई कर लिया इसी तरीके से और गैस की फ्लेम को मैंने रखा है मीडियम टू हाई। मैं बार बार बोल रही हूँ क्योंकि ये अक्सर होता है, पनीर जो होता है ना वो अच्छे से फ्राई नहीं होता। तो जब पनीर अच्छे से फ्राई नहीं होगा तो हमारा जो ये सब्जी है, स्नैक्स है, वो अच्छा भी नहीं बनेगा। तो ये देखिए पनीर जो है कितना क्रिस्पी होके फ्राई हो गया है और आप इसका साउंड भी सुन सकते हैं, ये कितना क्रिस्पी बना है। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो इसके लिए मैंने एक पैन में ऑयल गरम कर लिया है और इसमें मैंने डाली है आठ से दस लहसुन की कलियाँ। तो अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप ऐड करिए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं, बट अगर आप डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और अब हमने जो सैलेड बना के रखी थी तो वो हमें इसमें ऐड करना है और इस समय भी आपको गैस की फ्लेम को हाई पे ही रखना है, क्योंकि अगर आप लो रखेंगे तो जो सैलेड है वो पानी छोड़ने लगेगा और इसका क्रंचीनेस जो है वो चला जाएगा। तो याद रखिए आपको हाई पे रखना है और इसे आपको दो से तीन मिनट के लिए ही सौते करना है। तो ये दो से तीन मिनट हो गए हैं और हमारी ये जो प्याज है देखिए हल्की सी सौते हो गई है और टमाटर जो हैं अभी भी अच्छे से क्रिस्पी दिख रहे हैं, मतलब पूरी तरीके से गले नहीं हैं। और अब इस स्टेज में हम इसमें ऐड कर रहे हैं पनीर के पीसेस। तो ये देखिए हमने इसमें पनीर के, अभी मैं पूरा नहीं बना रही हूँ तो मैंने आधा पनीर की क्वांटिटी इसमें ऐड की है, क्योंकि जब भी आप इसे बनाएं तो याद रखिए आप इसे तुरंत बनाइए, तुरंत सर्व करिए, अदरवाइज़ पनीर जो है थोड़ी देर बाद सौगी हो जाएगा। और ये देखिए हमारा ये बनकर बिल्कुल तैयार है। और मैं आपको एक स्टेप बताना भूल गई कि अगर आप इसमें सॉस ऐड करेंगे तो ये और भी टेस्टी लगेगा। तो आपकी चॉइस है, आप चाहें तो इसमें सॉस ऐड कर सकते हैं, टमाटो केचप। और ये देखिए हमारा जो Paneer Kanti है बिल्कुल बन के तैयार है और देखने में ये इतना यम्मी दिख रहा है और बहुत चटाकेदार है ये। मतलब आप समझिए इसमें जो है ना मिर्च का फ्लेवर और ये बहुत तीखा मज़ेदार है। तो जो लोग अच्छा चटपटा स्टार्टर खाना चाहते हैं, कुछ अच्छा ट्राई करना चाहते हैं, वो एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए। बिलीव मी आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत नई और अमेजिंग नई सी recipe है ये, आपने आज से पहले अभी तक देखी भी नहीं होगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये recipe कैसी लगी। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ये देखिए पनीर जो है कितना टेस्टी दिख रहा है, कलर ही इसका कितना प्यारा लग रहा है। तो ये देखने से तो बिल्कुल नॉनवेज लग रहा है ना, बट है ये बिल्कुल Vegetarian Recipe. तो आप बताइए मुझे कि आप कब इसे बना रहे हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और अपना ध्यान रखिए और बाय।